यशो मती मईया के नंदे लाला यदि मेरे और लल्ला का रंग अलग-अलग है तो हम मईया और लल्ला ना हो सकते? इस कालते हैं कि मैं सच्ची में आपका ही लल्ला हूँ? किसी को कोई संदे है कि हम मईया लल्ला ना है? कोई संदे है? ने, ने, चोटी मा, मुझे कोई संदे नहीं है. मैं तो बस अपने चोटे भाई के साथ परियास कर रहा था. ताना, तु सदैव मेरा ही लल्ला था, मेरा ही लल्ला है, और मेरा ही लल्ला रहेगो. समझाई? तु लिए सबने! मा, यू यू यो यू मती मयाँ, कंदाला! मा, यू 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 यूदाला! या शुमती मैयाके नन्दिलाला या शुमती मैयाके नन्दिलाला या शुमती मैयाके नन्दिलाव कर दो काना जब तुमने मेरी बाद मानी तो मैंने करोद में उल्टा सिधा बोल दिया ना तो बस यही चाहता था को तुम फर से बनाने लगो फर से बन जा और नी गोपा लग तोली के मुख्या हेरा गया तु दुर्जन प्रहरियों आओ और इस पालक को बंदी ग्रह में डाल दो सचेत को यह माहराज यहां नहीं है वो आपके मस्तिक्ष में है उसे अपने साथ खिलवाड मत करने दीजिये माहराज वो यही है मैंने देखा है उसे स्वयम को संभालिये माहराज आपको भैभीत होने का कोई अधिकार नहीं है आप स्वयम को भूल चुके है माहराज आप तो वो कंस है जिनोंने अपने पिता को भी कारागार में बंद करवा दिया था और उनसे सिहासन का अधिकार छीन लिया था आप तो वो कंस है जिनोंने अपनी सुरक्षा के लिए वर्षों से अपनी प्रियब बहन और बहनोई को बंदी बना कर रखा है आप तो वो कंस है जिनोंने अपने कितने ही भांजों को अपने ही हाथों से यमलोग पहुचा दिया है ताकि आपका शत्रू ना पनद सके ये समय भैभित होने का नहीं है महाराज पर यदि आपके मन में ये संशय ऐसे ही बना रहा तो मैं आपको भी आपके पिताजी के साथ कारागार में बंदी बना दूंगी और उस विश्णू अव्तार का सामना मैं स्वयम करूंगी आपको जानती होना महाराणी यही क्रोध उसे दिखाएगा महाराज किसी ऐसे योध्धा को ढूंके लाईए जो उसका वद कर सके और हां किसी ऐसे योध्धा को खोच कर लाईए जो अब तक भी जेग हर योध्धा से शक्ति शाली हो यदि आप चाहें तो मैं इस कारिय में आप किस आयता कर सकती हु माराज यह लो काना ना अब ये दाईत्वा आप ही संभालो फिर तो मुझे मेरी मैया के साती रहनों है अपना सारा समय बस इनी की साती बिताने चाता हु मैं पड़ तोन्य कारी कर सकता है काना दिन में हमारे संग रह और सेज बच्चा सारा समय काकी के संग बताले बिछले दिनों में कितना सिखा है हम सबने पर तुम वन्ना आकर इस उन्हाला अफसर गवा रहो काना हाँ काना मैंने लग्स साधना सीख लिया है बिल्कुल सदिट बेटतो है मेरा लग्स बेट अरे वाँ वासंता तुने तो वाँ अच्छा लग्स आदू है तुने देखा काना मैंने गईयां के साथ बात करना सीख लियो है ये देखा ना एखा मैंने भी जाठी चलना सीख लियो है अब मैं सब की रख्षा कर सकता हूं मैंने भी सीख लियो करियां की गिंती कैसे की जाती है वो देखो बलरंग शक्ती साड़ी होने का अभ्यास कर रहो है मैं तुम सब के लिए बात परसन्न हूं बस मुझे तो अपनी मैया के साथ ही रहनो आए और हाँ सखाओ दाव को बता दो मुझे इंसे बातना कंडी मैया चलो घर चलो आए चलो रहाँ सखाओ दाव को बता दो मुझे इंसे बातना कंडी रोहिनी जी जी बल्राम क्या होगो इतना दुखी क्यों है बल्राम क्या होगो छोटे बाबा इतने दिन हो गए काना हमारे साथ आई नहीं रहा यकता है मुझे क्रोधित है क्योंकि क्रोध में मैंने उसे कह दिया था कि वो आपका और छोटी मा का पूतर नहीं है क्रोध कित्ता भी क्यों नहों बल्राम हमें सदैव अपने सब्दों को प्रियोग सोच समझ करनों चाहिए सब्द ना बाण की तरह होते है यदि एक बार मुखरूपी दुनुच से निकल जाए तो वापस ना आते मुझे पता चल गया छोटे बाबा पर मैं उसे कैसे मनाऊ? इस कला में तो काराई प्रविड है मुझे तो उसकी तरह बोले पन से मुश्कुराना भी नहीं आता पर राम, तेरी भावना तो सच्ची है न? बस उत्ता ही प्रयाप्त नहीं, इतना प्रयाप्त नहीं है चोटी बाबा मैं ले बहुत प्रयाप्त किया आज छमा भी मंगी उससे, पर वो नहीं माना सब दोसर जो घाव लगते हैं न, बलराम वो यह एक बार में ना भारते और वैसे भूल तो तुम ही ने की थी तो काना को मनाने का प्रयाप्त भी तुम्हें ही करना चाहिए आज तुने अपने दाव से अच्छे से बात ना की क्यों? दूद पीने के बाद अपने दाव के पास जा और ठीक से बात कर मैं क्यों जों मैया? उन्हें नों इचे कित्ना कच्छू पोला है तेरे दाव की भावना तुझे दुख पहुचाने की ना थी लल्ला कब तक रोदित रहेगो? और वैसे भी वो है तो तेरे दाव ही ना? छोटा भाई है ना तुम्हारा? अच्छे से मनाएगो तुमान जाएगो एक बार और प्रयास करके देखो पहल करने से हम छोटे ना हो जाते लल्ला और अपनों की भूल को हमें छमा कर देनों जाएगो इसे छोटी छोटी बातों को गृते से लगाने से संबंद बिगड़ जाते हैं समझाई? आप सही कह रहे हो छोटी बाबा बल्राम का बन तो छोटी बाई से ही है मैं अपने संबंद को और भी अधिक बलसाली पनाऊंगा अरे कहां जा रूएप? अरे मैं भी आरू मैं भी जाके उन्हें से बात करता हूँ जा करते हैं चमा कर दो दाओ काना आप तो पहले ही चमा मांग चुक्या पर तुम चु चमा मांग रहे हो क्युंकि मैंने अपने जाओ की आज्ञा ना मानी नहीं काना मैं आज्या आज्या मेरी आज्या से अधिक मात पुण है कितने अच्छे लगते हैं ना दूनों एक साथ एक दूसरे के भूल से ऐसे ही सिखेंगे एक साथ बड़े होंगे दूनों भाई सुनो जी आपको पतो है क्या बलरामने एक दिनों में क्या-क्या सिखो है बाभी बता रही थी के सुभा सोहम से उड़ जातो है और तैयार भी हो जातो है समय का आदर करना सीख लियो है इसने मुझे लगता है कि गौचारण पर जाना बलराम के विकास के लिए सहायक बनरू है कि अपने काना को गौचारण के लिए जाने से रोक के कहीं मैं कोई भूल तो ना कर रही है आए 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 ना महाराज यह कहां लेकर आई हो प्राप्ती मौन क्यों हो मौन प्राप्ती प्राप्ती मैंने पूछा कौन है यहां? सामने आओ! मैंने पूछा कौन है यहां? सामने आओ! यह कैसे संबल है? यह कैसे संबल है? कौन है तू? कौन हो तू? मेरे सामने तलवार लहरा रहा है इतना दुस्साहस! मेरे सामने तलवार लहरा रहा है इतना दुस्साहस! यदि तूने पलक भी चपकाने का प्रयास किया मेरी यह तलवार तेरे रख्त से स्नान करेगी अरे तू, अपनी पहचान बता और सामने आ महराज, महराज मुझे छोड़ दीजी इसी क्षण अपने वास्तविक रूप में आ अन्यता तेरा ये शीष तेरे थड़ से अलग हो जाएगा अपने दावस का प्रणाम स्विकार करें, महराज अभी तुमारे फुरान ही ले लेता मैं अब आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे क्योंकि अब आप चलिए उस विष्णो अवतार का प्राण ले गई जो मसूर आपकी आज्या कापालन ना करें, ये तो संभव नहीं है महरानी आप निश्चिन्त रहिए, किसी को पता नहीं चलेगा कि उस बालक को किस ने मारा है तुट के भाई बलराम ने, या उसके सखाओं ने, या फिर स्वैम उसके माता पिता ने मुझे तुम्हारा ध्यान पहले क्यों नहीं आया वे मासूर तुम तो वो चाया हो, जो अपने ही तन को निकल जाए अब अपनी प्रशन सा करने में मैं समयनस्ट क्यों करूं महराज आपका कार्य हो जाएगा, मैं आज रात्र ही निकल जाओंगा अपनी नवन के लिए आग्या है कान्हा कृष्णा गुपाल कृष्णा ना ना अचे ठीकना है ना कान्हा के विकास में बाधाना पन जकती ना कान्हा कृष्णा गुपाल कान्हा क्रेश्णा गुपाल कान्हा कान्हा क्रेश्णा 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 कान्हा, क्रेष्ण, गुपाल कान्हा, क्रेष्ण, गुपाल क्रेष्ण, गुपाल वेंदा देवी? क्या मुना देवी? देवी कोंगा? आप दिनो, या इस समय आपने तो गौच आरण के लिए आना ही छोड़ दिया है, प्रभू हम सबको आपके इस्मृति बहुत सताते हैं व्रिक्ष, वनस्पतियां, फूल, फल, पत्ते सभी आपको स्मरन करते हैं, गुपाल अब फिर से वन आना आरम कर दीजिये, श्री कृष्ण हमें अपने दर्शनों से वन्चित मत कीजिये आपने तो मुझे वचन भी दिया थाना प्रभू कि मैं आपके लिलाओं की साक्षी बनूंगी फिर मुझसे ये सौभाग्य क्यों छिन गया आजकल क्यों नहीं आ रहे हैं आपवन श्र, मैं ये उट जाएंगी वैसे भी उन्हें अच्छी नीम्नी आ रही है पर एक बार तो कह दीजे प्रभू आप फिर से आना अरम कर देंगे अपनी लीलाओं के लिए, अपने दर्शनों के लिए हमसे अनंत प्रितिक्षा नहीं करवाएंगे आप मैं अविश्य आउंगा मैं जागने वालिया किरपीया भी आप सब जाईया महीया जागने वालिया जे, कब तक अपनी मैया का पल्लू धा मे रहेगो? नाना, मैं इसके विकास में बाधाना बनूँगी कल से ही इसे कौचारण के लिए भेजूँगे मैं मैं तो कहता हूँ इससे उत्तम मुल्य यहाँ तो क्या पूरे मथुरा में नहीं मिलेगा? सुबे सुबे का समय है, व्यापार कर लो मेरे साथ व्यापारी जी, हमें मथुरा के व्यापारी पर भरुसा ना है तो हमें तो क्षमा करो बड़ा आयो हमसे बैपार करने वाला मेरे साथ व्यापारी नहीं किया मुर्फो ने उन्हें पता ही नहीं में मतुरा का जाना माना सेठ हूँ ऐसे ही थोड़ी ना पूरा जन्पत मुझे धनिया सेठ के नाम से जानता है धनिया सेठ तुझे कच्चु चाहिए ना एक बर सोच लेकाना ओ मैया तुबह उड़ते ही था अपने मुझे तुड़ दिया था फिर जलपान में लड़ो तुर माखन भी तुखिलाया था और ये फल कच्चु ना चिया मुझे एक बार फिर से सोच लेकाना आज तुझ जो मांगे गोना मैया देगी और मैं कोई प्रस्ण भी ना पूछूँगी मेरी प्यारी मैया आप तु बीना मांगे ही सब कुर दे दे दियो अच्छा अच्छा मेरो प्यारो लल्ला मेरो प्यारो लल्ला नटखट मैया की नकल उतारतो है मेरी मैया बहुत अच्छी है सब कुछ देती है मुझे मुझे मैया से बहुत सारा लाड दुलार चाहिए और बहुत सारा प्रेम भी चाहिए और बन जाने की आग्या भी चाहिए ठीक है तो दे दी सच्छी मैया काना चलो ना चलो रुक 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 अभी आई अब जा आज तो जाना ही पड़ेगा कंच मामा ने अथी ती जो बेजाए वन्दावन में अब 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 अरे व्यापारीजे फिरा गये तुम हमने तुमसे कहा हमें तुमारे साथ व्यापार ना करनो है तो फिर ना करनो है अब बार बार आप स्विम भी तंग हो रहे हो और हमें भी तंग कर रहे हूँ आपको चाहिए क्या बताओगे नंद भवन हां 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 नंद भवन बस इतना ही जानना चाहता हूँ कि नंदभवन कहा है सुचा इस गाउं में आया हूँ तो नंदराज से मिल लो अच्छा अच्छा तो तुम फिर सीधे जाओ और सीधे जाके उल्टे मुढ जाना और फिर आगे से दहीने दिशे में मुढ जाना जहां मार्क समाप ठोगो वहीं सामने मिल जाएगो तुम्हें नंदभवन अच्छा अच्छा धन्यवाद सुनो पर इस समय नंद जी घर पे ना है मुझे तो उनके प्यारे पुत्र से मिलना है लल्ला से भला क्यों मिलना है सची सची बताओ कौन हो तुम सच बताओं हाँ बताओ हम व्रिन्नावन वाले हैं ना तो आसत्ते बोलना प्रिये है ना सुनना कच्छू तो गलबड है तुमारे बेवार में सवयम बताओगे या हम बुलवाएं अब सत्ते ही सुनना चाहते हो तो सुन लो मैं हू मायावी छलिया छलिया और तुम कनिक अपना मूट तो देखो छलिया ऐसा दिखतो है का तो कैसो दिखतो है जैसो भी दिखतो है लेकिन ऐसो ना दिखतो बानू मैंने एक बास सुनू है कि चलते बीच मार्क में अगर कोई छलिया मिल जाए तो उसे पीछे पलटके ना देखनो चाहिए ना तो छलिया के जाल में फसने में छन बर भी समय न लगतो है सही सुना अब पीछे से तुम दोनों का नाम पुकारूं तो मुड़ना मत चल बंसी चल नहीं तो यह चलिया जी हसा हसा के प्राण निकाल देगो बानू बंसी हाँ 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 इना लेपिक, पर्दिßका, जुछार्वार्वा हाँ, रूप सरूप में तो ये थोड़ा ठीप ठाख है ये तो गाओं के और जा रहा है गाओं आलों के प्राम संकट में पड़ जाएंगा है अरे, सीगर करो, तुम सब के कारण पहले ही विलम होगो है आज हाँ, मैं भी जही सोच रही थी, कही काना गोचारन के लिए नचा लगए हो नाना मौसी, ऐसे ना बोलो, तो फिर किसी दन किसी कार में मनना लगेगो आप सब तो बातों में ही समय निकालो, मैं तो चली, काना को निहारूंगी, तभी सांती मिलेगी रपेग को अरे, ठहरो, हम सब भी चल रहें, रो, गई इस गोपी का रूप धारन करके, मैं भी निहारता हूँ इसके काना को काना का गया जान की पोटे को करना? पाडि के उपण कर दो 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 कर झाल झाल क कर फजाद से और ला सिलने प्य Soo To geschilipp ए में नुझ कह था कर करता से प्रला प्योब कर मैं उनल कर दो बनल यह तो काना की मुडली की दुन है? वे लाम हो गयो है, वो तो बन में पहुच भी गयो बस करो मोसी, सुनने दो ना, कितनी मीठी दुन बजा रहो है काना यह तो स्वयम ही मुझे बुला रहा है, अपना पता बता रहा है अब तो इसके आखेट में और भी अधिक आनन्दा आएगा अवसी ही एक पाव पे तन के, पूरे आत्म मिश्वाद के साथ स्रिभंग मुद्रा में मुडली बजा रहे होगो काना हाई, कितना सुरीला बजाता है स्रिभंग मुद्रा में मुद्रा रहा है स्रिभंग मुद्रा रहा है स्रिभंग मुद्रा में मुद्रा रहा है झाल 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 कि प्रभू की धुन है ही इतनी मीठी, इतनी कर्ण प्रिये, कि असुर तो क्या, सारी श्रिष्टी ही यहां आकर खम जाए। कहिए तो नहीं है वो, मेरा शिकार विश्णु अवतार। कहार वहां बार। कर दो कर दो कर दो कर दो